हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है Rising Champs के यूट्यूब चैनल पे।
सो स्टार्ट करते हैं आज हम लोग HCF LCM के टाइप नंबर थ्री से। टाइप नंबर थ्री से हम लोग स्टार्ट करते हैं। टाइप नंबर थ्री जो है वो question based on LCM word problems रहेगा। लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने HCF based word problems देखे थे और आज हम लोग सबसे ज़रूरी चीज़ ये कि HCF और LCM based word problems में एक्चुअली डिफरेंस कहाँ पर होता है, मतलब आप डिफरेंशिएट कब कर सकते हो कि सर ये HCF वाला Word problem है और ये LCM वाला Word problem है, तो बड़ा ही सिंपल हो जाएगा, ठीक है। तो वो भी आज हम लोग देखेंगे। फिलहाल हम लोग डायरेक्ट क्वेश्चन के ऊपर आते हैं क्योंकि इसमें कोई ट्रिक नहीं है, आपको जस्ट क्वेश्चन थोड़ा सा केयरफुली ऑब्जर्व करना है और फिर उसको सॉल्व करने की कोशिश करना है। तो सबसे पहली चीज़ ये कि क्वेश्चन हम लोग पढ़ लेते हैं कि HCF LCM वाला क्वेश्चन कैसा रहता है। Find the least number, find the least number. मेरे ख्याल से इस लीस्ट नंबर के जगह पे पिछली बार ग्रेटेस्ट नंबर था जो कि आपको HCF में था। Which one divides by, which one divides by is divided, sorry divides नहीं है, डिवाइडेड है, जो कि पिछली बार जो था डिवाइड्स था। तो देखो यही जो मैं आपको डिफरेंशिएट यहीं पर कर दे रहा हूँ कि यहाँ पर लीस्ट नंबर है, वहाँ पे ग्रेटेस्ट था, यहाँ पर डिवाइड्स था और यहाँ पर अब डिवाइडेड लिखा है। ये जो डिवाइड है, ये जो डिवाइड्स है वो HCF वाला था और ये जो है अब मेरा ये LCM वाला जो क्वेश्चन है वो मेरे ख्याल से बन गया। या फिर अगर मैं सिंपल इसको और रखना चाहूँ तो क्वेश्चन में ये जो वैल्यूज आपको दिए हैं इन वैल्यू के कंपैरिजन में जो ऑप्शन की जो वैल्यू है ये काफ़ी ग्रेटर है, ठीक है ना। तो सबसे पहले मैं आपको इसको सॉल्व करना नहीं, आपको डिफरेंशिएट करना सिखा रहा हूँ कि HCF वाला Word problem और LCM वाले Word problem में क्या फ़र्क होता है। तो क्वेश्चन में दिए गए नंबर और ऑप्शन में दिए गए नंबर में बहुत ज़्यादा फ़र्क है। इन शॉर्ट ये बहुत छोटे छोटे नंबर्स है और क्वेश्चन में आपको ऑप्शंस में आपको बड़े बड़े वैल्यू है, क्योंकि LCM आप मल्टीप्लाई करके निकालते हो और HCF जो है वो डिवाइड करके निकालते हो। तो HCF में वैल्यू, क्वेश्चन की जो वैल्यू रहती है वो बड़ी बड़ी रहती है, ऑप्शंस जो रहते हैं वो छोटे छोटे रहते हैं। तो मेरे ख्याल से आप मेरे ख्याल से आप समझ चुके रहोगे कि मैं डिफरेंशिएट जो है कैसे करता हूँ। तो फिलहाल हम लोग क्वेश्चन के ऊपर आते हैं कि एट, नाइन, ट्वेल्व, फिफ्टीन ये चार नंबर है। ये चारों के कॉमन टेबल में एक ऐसा नंबर जिसको अगर मैं इन चारों से डिवाइड कर दूं तो मुझे वन जो है एज अ कॉमन रिमाइंडर मिलना चाहिए, ठीक है ना। वन जो है एज अ कॉमन रिमाइंडर, जैसे एट और नाइन के टेबल में सेवेंटी टू आता है कि नहीं, है ना, दोनों के टेबल में मेरे ख्याल से सेवेंटी टू जो है वो आता है। तो सेवेंटी टू का अगर मैंने सेवेंटी थ्री लिख दिया तो एट से डिवाइड करोगे सेवेंटी थ्री को तो भी रिमाइंडर वन आएगा, और सेवेंटी थ्री को अगर मैंने नाइन से डिवाइड किया तो भी रिमाइंडर वन आएगा।
बट मुझे 73 एक ऐसा नंबर चाहिए जो कि 12 से डिवाइड करने पे और 15 से डिवाइड करने पे भी मुझे रिमाइंडर जो है मेरा वन मिलना चाहिए, ठीक है। तो मेरे ख्याल से अब आप लोग समझ रहे हो कि करके हम लोग किस टाइप के क्वेश्चन के अपना क्वेश्चन का जो रिक्वायरमेंट है वो कैसा है। सो क्वेश्चन के ऊपर आते हैं तो सबसे पहला जो स्टेप होगा, सबसे पहला जो स्टेप होगा, पिछली बार type number one type number two में पहला जो स्टेप है वो माइनस करने वाला था, बट अब आपका जो पहला स्टेप होगा वो LCM ऑफ नंबर्स होगा, ठीक है। LCM ऑफ नंबर्स आप निकालोगे, यानी कि एट नाइन ट्वेल्व फिफ्टीन, इन चारों का सबसे पहले तो आप LCM निकाल लो, ठीक है ना। फर्स्ट स्टेप मेरे ख्याल से आप समझ रहे रहोगे। LCM मैंने आप लोग को निकालना सिखाया, LCM जो है कैसे निकालते हैं वो मेरे ख्याल से मैंने आपको ऑलरेडी सिखाया। सो आप मेरे ख्याल से आप पिछले वीडियोस को जाकर अच्छी तरीके से देख सकते हो कि करके इसका LCM हम लोग कैसे निकालते हैं। तो दो दो नंबरों का मैंने पेयर लिया, दो नंबरों का जो है मैंने पेयरिंग किया है। सो एट नाइन से, क्योंकि दोनों में कुछ भी कॉमन है तो सेवेंटी टू, ट्वेल्व और फिफ्टीन में थ्री कॉमन है, सो थ्री से मैंने डिवाइड करने के बाद जो है मल्टीप्लाई किया, और सेवेंटी टू और सिक्सटी में सिक्सटी में कॉमन जो है आ, वो ट्वेल्व सिक्स है और ये ट्वेल्व फाइव है। सो अब मेरे ख्याल से मैं अगर इसको मल्टीप्लाई कर दूँ तो थ्री सिक्सटी मुझे एज LCM जो है इन तीनों नंबर का, सॉरी इन चारों नंबर का LCM जो है थ्री सिक्सटी मिल जाता है। तो अगर मैंने थ्री सिक्सटी को इन चारों में से किसी भी नंबर से डिवाइड किया तो रिमाइंडर मुझे जीरो मिलेगा, रिमाइंडर जो मुझे क्या मिलेगा, जीरो मिलेगा। तो I think आप स्टेप नंबर टू जो है अब आप समझ रहे हो कि जो भी मेरा LCM होगा उसमें मुझे क्या कर देना होगा कि रिमाइंडर को जस्ट ऐड कर देना होगा। 360 में रिमाइंडर को अगर मैं ऐड कर दूं तो मुझे एक ऐसा नंबर मिल जाएगा, मुझे एक ऐसा नंबर मिल जाएगा जिसको अगर मैं eight nine twelve, eight nine sorry यहाँ पे ट्वेल्व और फिफ्टीन, इन चारों में से किसी भी नंबर से अगर मैं डिवाइड कर दूं, इन चारों में से किसी भी नंबर से डिवाइड कर दूं तो वन एज अ मुझे रिमाइंडर मिल जाएगा, वन एज अ मुझे जो है रिमाइंडर जो है मिल जाएगा। सो, मेरे ख्याल से आप समझ रहे हो कि LCM का जो ये टाइप है इसमें आपको किस तरीके के स्टेप्स जो है, किस तरीके के जो स्टेप्स जो है यूज कर रहे हैं, ठीक है। तो मेरे ख्याल से मैं थोड़ा आगे बढ़ता हूँ, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आता हूँ। इसमें क्या दिया है कि what will be the least number, फिर से वही क्वेश्चन है, ऑलमोस्ट सेम है कि what will be the least number which one divided by twelve, twenty one, thirty five and leaves the remainder is six in each case, six in each case. तो वही चीज़ है कि स्टेप्स हम लोग अच्छी तरीके से जानते हैं। तो सबसे पहले जो है LCM निकालेंगे, LCM किसका निकालेंगे, ट्वेल्व, ट्वेंटी वन और थर्टी फाइव का। सो तीन नंबर है, कोई भी दो नंबर का आप पेयर ले सकते हो, कोई भी दो नंबरों का पेयर, जैसे ये दोनों जो है थ्री के टेबल में जाते हैं, सो थ्री फोर ज़ा थ्री सेवन ज़ा, और मैं क्रॉस में किसी भी एक चीज़ को मल्टीप्लाई कर दूँ तो मेरे ख्याल से जो लोग ये ये वीडियो डायरेक्ट देख रहे हैं वो मेरे ख्याल से पिछले वीडियो पे आप जाके देख सकते हो कि हम लोग LCM किस तरीके से निकालते हैं। ये दोनों भी सेवन के टेबल में आता है, तो सेवन फाइव ज़ा होता है, सेवन ट्वेल्व ज़ा होता है। मेरे ख्याल से अब कुछ भी कॉमन नहीं बचा तो ये दोनों को मल्टीप्लाई कर दो। फोर ट्वेंटी जो है वो है आपका LCM, फोर ट्वेंटी क्या आ जाएगा आपका LCM आ जाएगा। और क्योंकि मुझे एक ऐसा नंबर चाहिए, क्योंकि मुझे एक ऐसा नंबर चाहिए जिसको डिवाइड करने से इन तीनों से मुझे सिक्स जो है एज अ रिमाइंडर मिले। तो अब स्टेप नंबर टू की बारी आती है कि LCM में आप जो है रिमाइंडर जो है सिंपल ऐड कर दो। तो 420 में 420 में अगर मैंने रिमाइंडर जो है मेरा सिक्स ऐड कर दिया तो मुझे 426 एज अ नंबर मिल जाता है, जिसको इन चारों से डिवाइड करने के बाद, जिसको इन तीनों से डिवाइड करने के बाद रिमाइंडर जो है मेरा सिक्स आ जाएगा। ठीक है, सो इसके एक और क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, एक और क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन में आपको क्या दिया है, क्वेश्चन में आपको क्या दिया है, the greatest three digit. हाँ, अब मेरे ख्याल से थोड़ा सा अपडेटेड क्वेश्चन चालू होता है, क्योंकि अब आपको डायरेक्टली यहाँ पर नंबर में आप रिमाइंडर प्लस नहीं कर सकते। और उसका कंडीशन क्या है कि क्वेश्चन में आपको पूछा है find the greatest number of three digit. ठीक है, आपको find the greatest number of three digits पूछा है, which one divided by this number leave the remainder three. In short आपको वो नंबर ढूंढना है जो कि इन तीनों से अगर मैंने डिवाइड किया तो मुझे रिमाइंडर जो है थ्री तो मिलना ही चाहिए, बट वो थ्री डिजिट के फॉर्म में होना चाहिए। ये नहीं कि आप टू डिजिट के फॉर्म में मुझे दे दो, और वो भी थ्री डिजिट का कौन सा ग्रेटेस्ट फॉर्म चाहिए मुझे, लीस्ट फॉर्म नहीं चाहिए, ग्रेटेस्ट फॉर्म। ठीक है ना, ग्रेटेस्ट फॉर्म। चलो मैं इसको समझाता हूँ, पर उसके पहले हम लोग जो स्टेप नंबर वन है जो कि फिलहाल इस क्वेश्चन में, इस क्वेश्चन में अभी भी कॉमन है कि LCM निकालना है आपको सिक्स का, नाइन का, ट्वेल्व का। सिक्स नाइन ट्वेल्व का मेरे ख्याल से LCM हम लोग डायरेक्ट बता सकते हैं, क्योंकि सिक्स और ट्वेल्व का LCM जो है सेम रहेगा, ट्वेल्व ही रहेगा, और नाइन और ट्वेल्व का जो LCM आ जाएगा वो मेरे ख्याल से आ जाएगा थर्टी सिक्स। थर्टी सिक्स जो है मेरा एज अ LCM मुझे मिल जाएगा। बट अब ट्विस्ट जो है यहीं से चालू होता है, ट्विस्ट जो है यहीं से चालू होता है। अब मैं थर्टी सिक्स में थ्री प्लस नहीं कर सकता, because question में मुझे ग्रेटेस्ट थ्री डिजिट नंबर पूछा है और ये जो है थ्री डिजिट है ही नहीं, ये तो टू डिजिट है, वो भी मुझे थ्री डिजिट का ग्रेटेस्ट फॉर्म चाहिए। तो अगर मुझे इसको थ्री डिजिट में कन्वर्ट करना है तो थर्टी सिक्स को थ्री डिजिट में कन्वर्ट करने का सबसे easy way क्या है, आप किस चीज़ से थर्टी सिक्स को मल्टीप्लाई करोगे कि वो थ्री डिजिट में बन जाए। तो सबसे पहले तो अब मैं थर्टी सिक्स को कन्वर्ट करने की कोशिश कर रहा हूँ किसमें, ग्रेटेस्ट थ्री डिजिट फॉर्म में, step number two greatest three digit form में। तो सबसे पहले तो इसको मैं इंटू टेन कर दूंगा। इंटू टेन क्यों करूंगा, क्योंकि अभी ये बन गया थ्री सिक्सटी। अभी मुझे और बढ़ाना है ना, क्योंकि ये ग्रेटेस्ट नहीं बना है, थ्री सिक्सटी जो है थ्री डिजिट का ग्रेटेस्ट नंबर नहीं है, और ऐसा ही नंबर लेना है जो थर्टी सिक्स के टेबल में भी आना चाहिए। मैं नंबर LCM का जो नंबर है वो चेंज नहीं कर सकता। तो अगर मैंने इसको फिर से अगर मल्टीप्लाई बाय टू कर दिया तो ये हो जाएगा कितना, सिक्स सिक्सटी सेवन ट्वेंटी हो जाएगा मेरे ख्याल से। कितना हो जाएगा, सेवन ट्वेंटी हो जाएगा। स्टिल सेवन ट्वेंटी अभी भी ग्रेटेस्ट थ्री डिजिट नहीं बना, मुझे अभी और बढ़ाना है। थर्टी सिक्स के टेबल में अभी इसको और आगे आगे लेकर आते जाना है। ठीक है, थर्टी सिक्स के टेबल में मुझे इसको और कंटिन्यू आगे लेकर आते जाना है। तो थर्टी सिक्स के टेबल में वन एटी आता है, तो 180 को मैं प्लस कर देता हूँ तो ये कितना बच जाएगा, 900 बच जाएगा। स्टिल अभी भी ग्रेटेस्ट थ्री डिजिट नहीं बना, क्योंकि 36 के टेबल में अभी मेरे ख्याल से 72 आता है, तो 72 अगर मैंने प्लस कर दिया तो 972 बना, और 972 के मैं आगे नहीं जा सकता क्योंकि 972 में अगर मैंने और 36 को अगर प्लस करने की यहाँ पर कोशिश की सो मेरे ख्याल से ये एक्सटेंड कर जाएगा अपना three digit form, three digit form जो है अभी एक्सटेंड कर जाएगा, फोर डिजिट बन जाएगा। सो मेरे ख्याल से अब मैं ये चीज़ नहीं कर सकता। तो सिंपल मैं आपको यहाँ पे क्या समझा रहा हूँ कि आपको जो फर्स्ट स्टेप में LCM मिला है 36, आपको 36 के टेबल में ही एक ऐसा नंबर ढूंढना है जो ग्रेटेस्ट थ्री डिजिट में हो, ग्रेटेस्ट थ्री डिजिट में आपका होना चाहिए। तो ये मुझे ग्रेटेस्ट थ्री डिजिट में 972 मिला जो 36 के टेबल में आता है, ठीक है। उसको करने का देखो एकदम easy way कि आप इंटू टेन कर दो, थ्री डिजिट बन जाएगा। फिर धीरे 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 उसको मल्टीप्लाई करके या 36 के टेबल के नंबर से प्लस करके आप उसको ग्रेटेस्ट थ्री डिजिट बना दो। अब स्टेप नंबर थ्री वही है कि जो भी आपको यहाँ पर ग्रेटेस्ट थ्री डिजिट नंबर मिला है उसमें आप सिंपल जो है अगर मैं रिमाइंडर को यहाँ पर प्लस कर दूँ, रिमाइंडर को यहाँ पर प्लस कर दूँ तो मुझे ऐसा नंबर मिल जाएगा जिसको अगर मैं, जिसको अगर मैंने इन तीनों में से किसी भी नंबर से डिवाइड किया तो रिमाइंडर जो है मुझे थ्री मिलना है। रिमाइंडर मुझे क्या मिल जाएगा यहाँ पर इस केस में थ्री मिल जाएगा, ठीक है। तो ये वाला जो पार्ट है, ये वाला जो पार्ट है थोड़ा सा इसमें लेंदी है, इस पे आपको एक्चुअली काम करना चाहिए, इसी पे आपको थोड़ा सा काम करना है कि आप फटाफट जो है इसके जो आंसर्स है वो किस तरीके से आप निकाल सकते हो। तो एक और क्वेश्चन इसका देखते हैं, एक और क्वेश्चन जो है हम लोग इसका देखते हैं कि फाइंड द लीस्ट फोर डिजिट। अब देखो लीस्ट नंबर ऑफ फोर डिजिट पूछा है, ठीक है ना, आपको नंबर नहीं ढूंढना है, फोर डिजिट का लीस्ट नंबर ढूंढना है, जिसको अगर मैं इन तीनों नंबर से डिवाइड करूं तो मुझे रिमाइंडर जो है एज अ फाइव जो है मेरा रिमाइंडर आना चाहिए। तो स्टेप नंबर वन में तो कोई चेंज नहीं है कि आप सबसे पहले जो है वो आप LCM निकाल लो टेन, फिफ्टीन और थर्टी का। सो टेन, फिफ्टीन, थर्टी का LCM वैसे भी बड़ा इजी है कि सिक्सटी आपका जो है, सिक्सटी नहीं सॉरी थर्टी ही जो है वो आपका LCM हो जाएगा। थर्टी ही क्या हो जाएगा आपका LCM हो जाएगा, क्योंकि इन तीनों नंबरों में थर्टी जो है वो आता है। बट थर्टी जो है एक्सेप्टेबल नहीं है क्योंकि आपको लीस्ट नंबर ऑफ फोर डिजिट पूछा है, लीस्ट नंबर ऑफ फोर डिजिट का लीस्ट नंबर, ठीक है, ग्रेटेस्ट नंबर नहीं, लीस्ट डिजिट पूछा है आपको। तो थर्टी को सबसे पहले तो मैं क्या ऐसा नंबर से मल्टीप्लाई करूं कि वो, अ, थ्री डिजिट के ग्रेटेस्ट फॉर्म में चलाए, ताकि धीरे धीरे मैं उसको लीस्ट फोर डिजिट में लेकर आऊँ। तो सबसे पहले तो अगर मैंने इसको टेन से मल्टीप्लाई कर दिया तो थ्री हंड्रेड बनेगा ये, बट थ्री हंड्रेड को मैं और बढ़ा सकता हूँ, जैसे कि थ्री हंड्रेड को मैं बना सकता हूँ नाइन हंड्रेड। अब नाइन हंड्रेड में मैं थर्टी का ऐसा कौन सा नंबर और ऐड करूँ, जैसे मैंने थर्टी में आता है नाइन्टी, तो नाइन्टी और ऐड किया तो ये कितना बन गया, नाइन नाइन्टी बन गया। अब नाइन नाइन्टी में अगर मैंने सिर्फ थर्टी को अगर ऐड कर दिया, देखो मैंने थोड़ा सा इसको फास्ट किया है, तो थर्टी को ऐड कर दिया तो ये मुझे लीस्ट फोर डिजिट नंबर जो है मुझे दिख जाता है, ठीक है ना।
वन टू टू ज़ीरो के आपको ऊपर नहीं जाना है क्योंकि वो लीस्ट पूछा है तो आप ज़्यादा ऊपर नहीं है। सबसे जो छोटा वैल्यू है फोर डिजिट में जो कि थर्टी के टेबल में आता है, जो कि थर्टी के टेबल में आता है लीस्ट फोर डिजिट नंबर, वो आपको लेना है। और सिंपल थर्ड स्टेप में उस नंबर में आपको क्या कर देना है, आपका जो रिमाइंडर है वो प्लस कर देना है, सो that अब आपको एक ऐसा नंबर मिल जाए जिसको इन तीनों में से किसी भी नंबर से डिवाइड करने के बाद आपका जो रिमाइंडर है वो एज अ आपको फाइव मिले। ठीक है, सो मेरे ख्याल से आप समझ रहे हो कि करके इसको क्वेश्चन कैसे करना है। एक आखिरी क्वेश्चन जो हम लोग यहाँ पे करेंगे, फटाफट करने की कोशिश करेंगे कि find the greatest number of four digit. अब आप इसको जरा फटाफट निकालने की कोशिश करो, मैं भी यहाँ पे निकालता हूँ। आपको डिवाइड करना है इन तीनों नंबर से, रिमाइंडर जो आना चाहिए वो आपका फाइव आना चाहिए। तो स्टेप नंबर वन LCM, LCM आपका कितना आ जाएगा ट्वेल्व सिक्सटीन ट्वेंटी फोर। मेरे ख्याल से आपको अगर LCM पता है तो आप डायरेक्ट लिख सकते हो सर फोर्टी एट जो आएगा वो इसका LCM, क्योंकि तीनों के टेबल में फोर्टी एट जो है आता है। बट फोर्टी एट जो है एक्सेप्टेबल नहीं है क्योंकि आपको ग्रेटेस्ट नंबर पूछा है फोर डिजिट के फॉर्म में। तो आप क्या करोगे, फोर को फोर्टी एट को सबसे पहले एक ऐसे नंबर से मल्टीप्लाई करो कि फोर डिजिट में बन जाए, क्योंकि आपको ग्रेटेस्ट नंबर चाहिए। तो मेरे ख्याल से मैं इसको मल्टीप्लाई कर दूंगा हंड्रेड से। टेन से नहीं कर रहा हूँ क्योंकि मुझे थ्री डिजिट में नहीं बनाना है, मुझे फोर डिजिट में बनाना है, वो भी ग्रेटेस्ट फोर डिजिट में बनाना है। अब अगर मैं इसको मल्टीप्लाई बाय टू कर दूं, क्योंकि अभी भी ये टू से भी मल्टीप्लाई करने के बाद ये नंबर अभी भी उतना बड़ा होगा नहीं जितना एक्चुअली मुझे इसको बनाना है, नाइन सिक्स डबल जीरो अभी भी ये ग्रेटेस्ट फोर डिजिट में बना नहीं है। तो फोर एट डबल जीरो में ऐसे कौन से नंबर्स आते हैं जिसको मैं इसमें प्लस कर सकता हूँ। फॉर एग्जाम्पल इसमें मैं two four double zero I think plus कर सकता हूँ, क्योंकि फोर एट डबल जीरो का हाफ है और इसको भी प्लस करने से मेरे ख्याल से वो वैल्यू ओके ओके मेरे ख्याल से अगर मैंने इसको प्लस कर दिया तो फिर तो फोर डिजिट क्रॉस कर जाता ना, तो मेरे ख्याल से वो नहीं कर सकता मैं। तो फोर एटी प्लस कर सकता हूँ क्या? नहीं, फोर एटी भी नहीं कर सकता। तो टू फोर्टी कर सकता हूँ, क्योंकि टू फोर्टी जो है फोर्टी एट फाइव होता है टू फोर्टी, तो इसको मैं अगर मैं प्लस कर दूँ तो मेरे ख्याल से इतना आ जाएगा। स्टिल अभी भी मेरे ख्याल से मैं और चीज़ें इसमें प्लस करता हूँ। फोर्टी एट के टेबल में, फोर्टी एट के टेबल में और कौन सा नंबर आता है? फोर्टी एट के टेबल में अगर मैंने नाइन्टी सिक्स प्लस कर दिया तो यहाँ पर सिक्स आ जाएगा, आ, यहाँ पर नाइन्टी नाइन्टी कितना आ जाएगा, नाइन्टी थ्री आ जाएगा और ये आ जाएगा नाइन आ जाएगा। तो nine nine six nine nine three six जो है बना। अभी मैं इसमें शायद और फोर्टी एट ऐड कर दूं और फोर्टी एट ऐड कर दूं, सो मेरे ख्याल से ये वो नंबर बना जो ग्रेटेस्ट फोर डिजिट नंबर है।
ठीक है ना। यह वो नंबर बन गया है जो ग्रेटेस्ट 4 डिजिट नंबर के फॉर्म में आपको नजर आ रहा है। और लास्ट में जो थर्ड इसका स्टेप है, लास्ट में जो इसका थर्ड स्टेप है वो बड़ा ही सिंपल है कि 9984 में अगर मैं सिंपल 5 को प्लस कर दूं तो 9989 जो है, सॉरी 9989 जो है वो आपका फाइनल आंसर मिल जाएगा। वो आपका क्या मिल जाएगा, फाइनल आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो ये है आपका टाइप नंबर 3, HCF LCM का जो टाइप नंबर 3 है वो यहाँ पर मेरा जो है कंप्लीट होता है।
तो आज के लिए इतना ही। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, लाइक करिए एंड मोस्ट इम्पॉर्टेंट सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए take care and good bye.